दोस्तों कि आप भी चाते हैं कि भारती टीम विश्वकप जीते तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों आस्ट्रेलिया की जीत से पॉइंट स्टेवल में भूचाल आ गया है जहां इंग्लैंड के साथ पाकिस्तान गहरे सदमे में चला गया है तो वहीं भारती टीम को एक बहुत बड़ी खुशकबरी मिली है तो आखर कैसे ऑस्टेलिया की जीत से भारत का सेमी फाइनल खेलना हुआ तै कहां पीछे चूट गई है इंग्लैंड क्या है सेमी फाइनल का पूरा गणित यह सब तो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में लेकिन उसे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारती टीम के साथ पाकिस्तान और आफ्रिका में से कौन सेमी फाइनल में जगह बनाएगी इस बात के जबाब नीचे में कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा दोस्तों उतार चड़ाओ से भरा दर्शकों की धढ़कने बढ़ा देने वाला ये वर्ल्ड कप सेमी फाइनल के आखरी दौर में पहुँच गया इस बार का वर्ल्ड कप अपनी सांस रोग देने वाले मुकाबले के लिए जाने जाने वाले कई दशकों तक याद रहेगा जिसमें कई ऐसे पलटवार हुए जिसकी उमीद ना दर्शकों ने की थी और ना ही क्रिकेट जगत में किसी और ने जहां आस्ट्रेलिया को निजुलैंड के हाथो 89 रनों से शिकस्त मिली तो वहीं पाकिस्तान को जिम बॉम्बे ने रौध दिया और इसके अलावा बड़ी ही आसानी से सेमी फाइनल की तरफ बढ़ गई और भारती टीम को भी बड़ा जटका लगा साउथ अफरिका ने हमारे विश्वकप की उमीदों को बड़ा जटका दिया हलागी भारती टीम अपना अगला मैच जीत कर पॉइंट स्टेवल में टॉप पर आ गई थी और आज निजुलैंड आर्लैंड को हराकर सेमी फाइनल में क्वालिफाई करने वाली पहली टीम बन गई है लेकिन दोस्तों आज दूसरा मैच आस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच में खेला गया जिसमें डिफेंडिंग चैंपियर ने जीत हासिल कर पॉइंट स्टेवल में तगड़ी उठा पटक मचा दी है दोस्तों आपको बता दे कि आस्ट्रेलिया के टीम को इस महा मुकाबले में पहले बल्ले बाजी करने का अवसर मिला और उनके सामने जीत के अलाबा कोई और विकल्प मौजूद नहीं था क्योंकि न्यूजिलैंड सेमी फाइनल में पहुच गई है और उनकी हार इंगलैंड को आसनानी से सेमी फाइनल में पहुचा दे दी लेकिन इंगलैंड के अर्मानों पर पानी फेरते हुए आस्ट्रेलिया ने पहले बल्ले बाजी करते हुए गलैंड मैक्सवल के ताबड तोड चौवन रनों की बदौलत 168 रनों का विशाल का बहतरीन स्कोर खड़ा कर दिया जिसे चेस करते हुए अफगानिस्तान की टीम आस्ट्रेलिया के घातक गेंद बाजों के आगे टिक नहीं पाई और डिफेंडिंग चैंपियर ने ये मुकाबला अपने नाम कर लिया इसी के साथ ही आस्ट्रेलिया के टूर्नामेंट में भी सभी मैच अप समाप्त हो गए हैं और अपने खेले गए पांच मैचों में से आस्ट्रेलिया की टीम ने तीन मैच जीत कर साथ अंकों के साथ ग्रूप में अपनी जगए पक्की कर ली है और आपको बता दे कि पॉइंट स्टेवल में ये दूसरे पोजीशन परा गई है इसी के साथ इसाथ उन्होंने सेमी फाइनल में पहुँचने की अपनी राह आसान कर ली है हलाकि उनके रन रेट में खास इजाफन नहीं हुआ लेकिन दोस्तों आस्टेवलिया की इस जीत ने इंग्लाइन को एक करारा जटका दिया है और अब इंग्लाइन को एशिया चैंपियन श्रेलंका के खिलाफ किसी भी सूरत में जीत हासिल करनी ही होगी नहीं तो आस्ट्रेलिया साथ अंको की बदोलत सेमी फाइनल में पहुँच जाएगी इंगलाइंड पांच अंको के साथ आसानी से सेमी फाइनल की रेस से बाहर हो जाएगी हालाकि इंगलाइंड का रन रेट प्लस 0.547 है तो आस्ट्रेलिया से बहुत अधिक है ऐसे में इंग्लाइंड को सिर्फ एक जीत चाहिए सेमी फाइनल में जाने के लिए और वहीं श्रीलंका अब चाहे अपना आखरी मैच जीत भी जाए तो भी वो केवल 6 अंकों तक पहुँच पाएगी और इस सिचुशन में आस्ट्रेलिया ही सेमी फाइनल खेलने के लिए जा साथ बादशाह बनी हुई है और क्योंकि पाकिस्तान ने साउथ अफरेका को उनके पिछले मैच में शर्मनाक सिकर्श दी थी जिसकी बदोलत अफरीका चाहा कर भी भारती टीम की बरावरी नहीं कर सकती है अफरीका के चार मैचों में पांच अंक है और यदि आस्ट्रेलि में हम आस्ट्रेलिया को आसानी से हरा सकते हैं जो कि निजुनेंड हमेशा नौक आउट मैचों में हमारे लिए काल सावित हुई है तो हमें खुश होना चाहिए क्योंकि आस्ट्रेलिया क्रिकेट से भारती टीम का बहुत स्तर उचा है और हम सेमी फाइनल आसानी से जीत सकत नहीं है वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि भारत की टीम सेमी फाइनल मुकाबला किस से खिलने वाली है इस बात का जबाब नीचे हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल दोने वा झाल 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 झाल